कि अज़िए आपका मेरे चैनल हिंदी टेक्निक्स में दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है गूगल पे को लेकर जो भी लोग गूगल पे यूज करते हैं जब वो इसको इस्टॉल कर लेते हैं और बैंक एकाउंट को लिंक करते हैं तो वहां पर एरर आ जाता है इस टेकिंग लॉगर देन यूजवल तो देखिए मैं उसका स्क्रींशॉट आपको दिखा देता हूँ इस तरह से आपको दिखाई देगा जैसे आप एकाउंट एड अकाउंट पर किलिक करते हैं तो वहां सेंट SMS आता है तो SMS सेंड हो जाता है उसके बाद यहां पर यह सरक् लॉंगर देन यूजवल प्लीज वेट यहीं आता रहता है और एकाउंट लिंक नहीं हो बाता मैंने काफी सारे वीडियो देखे सभी में बताया गया है कि सेटिंग ठीक कर लीजिए वह अलाओ कर लीजिए वह अलाओ मत कीजिए तो वह सब दोस्तों सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूँ कि यहां पर मैं दो तीन तरीके आपको बताऊंगा जिससे कि आपकी प्रॉब्लम हंडेड और फाइब परसेंट सॉल्व हो जाएगी अब बात रही सेटिंग की तो दोस्तों सेटिंग के एलाओ करने की जरूवत तब होती ह तो चलिए दोस्तों मैं वीडियो में बताता हूँ आपको किस तरह से आप इस एरर का सॉलूशन कर पाएंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे और आपको पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद यह रेट सर्कल में जो बैल आइकन का बटन दिख रहा है इसको प्रेस करना ना भूले जिससे के मैं कोई भी नए वीडियो नहीं हो पाता है दोस्तों तो इसमें देखिए सेंट एसमेस फूर वेरिफिकेशन तो यहां बेलेंस की बात तो खतम हो जाती है कुछ लोग बोलते हैं कि आपके जो नंबर आप डालने हैं उसमें दो रूपर बेलेंस होना चाहिए अगर दो दो रूपर बेलेंस ना होता तो यह सेंट एसमेस यहां से नहीं होता दोस्तों तो उसकी बात तो बिल्कुल खतम हो जाती है और बात होती है सेटिंग एलाओ की तो सेटिंग एलाओ जब हम इसको इसको इस्टॉल करते हैं तभी यह सारी सेटिंग में एलाओ मांग लेता है तो दोस्तों अब मैं बता द पर्टिकुलर नंबर ही पर्टिकुलर एकाउंट में एड होना चाहिए एक मोबाइल नंबर पर कई सारे एकाउंट नहीं लगे होने चाहिए इस चीज़ को थोड़ा ख्याल लगके मैंने एक बार ट्राइग किया था तो मेरे साथ भी यही प्रोब्लम आई थी तो मैंने नया नंबर नया सिम लिया और नया सिम को वहाँ पर रजिस्टर करा दिया अपने बैंक से उसके बाद मैंने जैसे ही इसमें एंटर किया वो नंबर तो सबकुछ एक बार में ही सबकुछ किलियर हो गया और मैं अब गूगल पे यूज कर रहा हूं दोस्तों तो मेरे वीडि से लिंक है वो आपके इस मोबाइल में होना चाहिए जिसमें आप Google पे इंस्टॉल कर रहे हैं दूसरी चीज उसमें बेलेंस होना चाहिए दो रपे से ऊपर मैं बेलेंस में और तीसरी चीज यह कि वह आपका नंबर सिर्फ एक ही अकाउंट में लगा होना चाहिए जो भी अक 88% यह प्रब्लम स्वल्फ हो जाएगी तो दोस्तों हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक और यह एल्फ भूल भी रहेगा मुझे पूरा भरोसा है इस पर इसके लाब फिर भी कोई प्रशानी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजेगा ओके फ्रेंड्स हमारा वीडियो सिर्फ